Hello बच्चों, let's read this question. The question says the body of which organism appears circular in transverse cross section and shows the presence of muscular pharynx. ठीक है, तो मस्कुलर फेरिंग्स जो है हमें मिलता है इन फाइलम एस्काइहेल्मिन्थीस, एस्काइहेल्मिन्थीस के अंदर मिलता है। ठीक है, और इनकी बॉडी का जब हम ट्रांसवर्स cross-section करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कंसिडर करो कि ये आ, कोई एस्काइहेल्मिन्थीस है, ठीक है, इसको हम यहाँ से कट करके अगर हम ऊपर से देखें तो इनकी बॉडी कुछ हमें इस तरीके से नज़र आती है। ये डाइजेस्टिव वॉल हो गई, ठीक है, और ये इस तरीके से इनकी बॉडी जो है नज़र आती है। ठीक है, इस तरीके से नज़र आती है, क्रॉस सर्कुलर नज़र आती है, ट्रांसवर्स यानी इस तरीके से काटने पे ट्रा, ट्रांसवर्स cross-section पे हमें इस तरीके से नज़र आती है। तो ये एस्काइहेल्मिन्थीस जो है मस्कुलर फेरिंग्स और cross-section जो आ, हम करते हैं, ट्रांसवर्स cross-section करते हैं, बॉडी सर्कुलर एस्काइहेल्मिन्थीस के अंदर नजर आएगी। यहाँ पे अगर ऑप्शंस देखें तो फर्स्ट ऑप्शन में गिवन है लैम्प्रे। ठीक है, तो लैम्प्रे जो है ये बेसिकली कॉर्डेट्स के अंदर आ जाता है लैम्प्रे। ठीक है, लैम्प्रे कॉर्डेट्स में भी किसके अंदर आ जाता है, अगर हम बात करें तो ये आ जाता है साइक्लोस्टोमेटा के अंदर। साइक्लोस्टोमेटा के अंदर आ जाता है, मतलब कॉर्डेट्स के अंदर भी, वर्टिब्रेट्स में, वर्टिब्रेट्स में भी ऐसे ऑर्गेनिजम्स में जिनके पास जॉ प्रेजेंट नहीं होता है। ठीक है, तो ये आ जाएगा साइक्लोस्टोमेटा के अंदर, तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा। देन हम बात करें काटला की, तो काटला क्या है, एक तरीके की फिश है। ठीक है, एक तरीके की फिश है, plus it is it is a fish which has bony endoskeleton, यानी एक ऑस्टिकथीज है, ये बोनी होता है एंडोस्केलेटन इनका, तो ये बिलोंग करता है क्लास ऑस्टिकथीज को। जैसे लैम्प्रे बिलोंग करता है साइक्लोस्टोम साइक्लोस्टोमेटा क्लास को, उसी तरीके से काटला जो है बिलोंग करता है ऑस्टिकथीज को। ठीक है, देन हम बात करें round worm, round worm belong करता है एस्काइहेल्मिन्थीस को एंड टेप वॉर्म बिलोंग करता है प्लेटी हेलमिन्थीस को। ठीक है, तो इसमें करेक्ट आंसर हमारा चला जाएगा option C, Catla and tape worm भी क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। हमारा correct option will be option C. इसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन आपको इलेवेंथ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 43 पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।